नमस्कार मेरे किसान भाइयों, किसान साथियों, ये एक एकड़ खेत में रिंग पिट विधि से गन्ने की बुआई करी गई और जो भी इसमें काम करे गए उसकी समय समय पे मैंने वीडियो बनाई। अगर आपको जानकारी लेनी है कि खड्डों की दूरी कितनी रखनी या लाइन से लाइन की दूरी कितनी है, आप देख सकते हैं, सारी वीडियो मैंने बनाई हुई है, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आज सिर्फ और सिर्फ मैं जमाव पे और ब्यांत पे बात करूंगा कि रिंग पिट में जमाव किस तरह अच्छा आया, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे सारा गन्ना जम के निकल चुका है। क्या क्या इसमें करा गया जमाव के लिए और ब्यांत के लिए क्या करना चाहिए। आगे अगर हमें इसमें और ज़्यादा ब्यांत लेना और ज़्यादा एक खड्डे में गन्ने बनाने तो ब्यांत के लिए क्या करना आगे। और किसान भाइयों, कितने गन्ने के टुकड़े इसमें रखे गए थे और कितने जम चुके हैं और क्या इसमें निकलने वाला, थोड़ी सी बात इसी पे ही आज मैं करूंगा इस वीडियो में। आ, किसान साथियों, थोड़ा सा मैं बता भी देता हूं क्योंकि जानकारी हर वीडियो हर एक किसान नहीं देखते। आ, लाइन से लाइन की जो दूरी है, खड्डे से सेंटर से सेंटर की जो दूरी है वो छः फुट है, यानी कि जो तैयार बीच में जगह निकलेगी ये वाली, ये लगभग चार फुट के आसपास निकलेगी। और खड्डे से खड्डे की दूरी बहुत ही कम, डेढ़ से दो फीट है केवल और केवल। एक मेरे पास किसान का फ़ोन आया, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन बहुत परेशान हो रहे, बोले मैंने खड्डे आपके हिसाब से करवाए मनोज भाई, और मेरे पास कामदार आए मील के ये वो, और कहने लगे कि आपने घने पास करवा दिए ये वो। किसान भाइयों, बिल्कुल भी डरने घबराने की आवश्यकता नहीं है। खड्डे से खड्डा केवल और केवल डेढ़ से दो फीट ही रखना, आप देखना बहुत ज़बरदस्त इसमें निकाल आएगा। हमें जब बीच में ट्रैक्टर का प्रयोग नहीं करना तो हमें खड्डे से खड्डे की दूरी बढ़ाने का कोई मतलब नहीं बनता। आप बीच की दूरी चाहें तो छः से साढ़े छः कर सकते हैं, ताकि जो ये हमारी पटड़ी बचेगी ये हमारी जो है चार से थोड़ी सी ऊपर जगह निकल आए। लेकिन मैंने जो करवाए खड्डे से खड्डा सेंटर जो है वो छः फुट है, तो चार फुट बीच में जगह ये तैयार मिलेगी। ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा। और किसान भाइयों, इसमें उनतालीस बीज बोया गया, हर साल मैं उनतालीस ही बोता हूँ। बहुत ज़बरदस्त इस गन्ने ने कभी भी अड़तीस को आगे नहीं आने दिया, ना बोझ में रोग भी कम है किसान भाई। और अभी आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कितना ज़बरदस्त पोगा इसके अंदर निकला हुआ। ये देखे किसान भाइयों, पोगे की मोटाई। दो मार्च को ये बुआई हुई थी किसान साथियों। अब आते हैं अपने असली मकसद पे कि ये वीडियो में हम क्या बात करना चाह रहे हैं, क्या मैं बताना चाहता हूँ। किसान भाइयों, सबसे ज़्यादा प्रभाव जो गन्ना उत्पादन पे पड़ता है वो जमाव से पड़ता है। किसान भाइयों, अगर जमाव अच्छा आ गया तो निश्चित रूप से आप एक बहुत अच्छा उत्पादन ले पाएंगे। किसान साथियों, ये ढाई फुट का गड्ढा है, इसके अंदर हमने 12 से 13 दो आंख के टुकड़े रखे थे चक्रनुमा इस तरीके से।
और किसान भाइयों, अब आप देख पा रहे होंगे कितना मोटा इसके अंदर उनतालीस बीज है, पोगा निकला। अब किसान भाइयों, बारह टुकड़े रखने के बाद, बारह से तेरह यानी चौबीस पच्चीस आँख रखने के बाद हमने इस पर केवल एक से डेढ़ इंच मिट्टी लगाई और पानी दे दिया गड्ढों में। आज इसको लगभग पंद्रह, सोलह, सत्रह दिन इसकी बुआई को हो चुके हैं। सत्रह दिन में ये गन्ना इस स्थिति में पहुँच गया। अभी मैं आपको गिन के दिखाता हूँ दो चार खड्डों में कितनी आँखें निकल रही है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और एक ये देखिए छोटा सा निकला हुआ है तेरह। और अभी अगर मैं इधर से मिट्टी हटा दूँगा तो और भी छोटे छोटे कई पौधे कई पौधे इसमें, ये देखिए चौदह, कई पौधे इसमें निकलते आपको दिखाई देंगे। तो किसान भाइयों, अगर 25 में से 20 गन्ने भी इसमें जम जाएँगे, ये देखिए हर गड्ढे में 15-18 पौधे निकले हुए हैं। दूसरा खड्डा दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए किसान भाइयों, मैं एक और खड्डा आपको दिखाता हूँ, इसमें कितना जमाव आया है, कितना सुंदर मोटा मोटा इसमें गन्ना निकला हुआ है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सोलह निकले और एक ये निकला हुआ है सत्रह। तो लगभग पंद्रह से बीस के बीच में प्रत्येक खड्डे में जमाव आ रहा किसान भाइयों। इस जमाव का राज केवल यही है, मैं यही समझाना चाहता हूँ किसान भाइयों कि गन्ने पे सिर्फ एक डेढ़ इंच, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए जरा सी मिट्टी मैंने हटाई और ये देखिए किसान भाइयों गन्ने का टुकड़ा मुझे नजर आ गया। तो सिर्फ एक डेढ़ इंच मिट्टी है और गर्मी देखिए कितनी पड़ रही, लेकिन इसका राज क्या है, अभी भी गिल्ली मिट्टी निकल रही है अंदर से। ये देखिए किसान भाइयों गिल्ली, इसका राज ये है कि जैसे ही हमने ये बोए, चौथे ही दिन जैसे ही इसमें ये थोड़ी थोड़ी लाइनें नजर आई, दरार खुलने लगी बीच में, मैंने इसमें एक एक फावड़ा मिट्टी डाली और वो हल्की सी ऐसे कर दी, उसी से ही ये नमी रुक गई इसके अंदर। और किसान साथियों इसके अंदर जमाव चला हुआ है। पानी देने की अभी इसको आठ दिन और पानी नहीं देंगे हम, यानी कि कम से कम पच्चीस दिन में हम इसको पानी देंगे। और किसान भाइयों इसके अंदर ज़बरदस्त पूरा का पूरा जमाव हंड्रेड परसेंट आएगा। यही मैं किसानों को समझाने की कोशिश करता हूँ, चाहे अट्ठाईस इंच हो किसान भाइयों, अभी मैं अट्ठाईस इंच भी दिखा देता हूँ इसी वीडियो में आपको कि जमाव का असली मूल मंत्र क्या है। ये देखिए किसान भाइयों कितना सुंदर जमाव इसके अंदर आया। इसके अंदर भी, इस खड्डे के अंदर भी कम से कम अट्ठारह से बीस पौधे पौधे निकले हुए हैं। किसान भाइयों इस खेत में भी मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कम मिट्टी का क्या फ़ायदा होता है। किसान साथियों आप देख पा रहे होंगे मैं बैठ गया हूँ कि कितनी कम मिट्टी इस अट्ठाईस इंच की बुआई में भी मैंने लगाई हुई है। ये देखिए लाइनें चमक रही हैं, आपको खूड़ चमक रहे होंगे और जो गन्ने टुकड़े हैं वो भी चमक रहे होंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, केवल पाँच दिन इसको बुए हुए हुए हैं और ये देखिए अभी से इसमें पोगा जो है पानी का, पानी के बाद सिंचाई के बाद ये देखिए निकलने की कोशिश कर रहा। अब जब हम इसमें ये सूख जगह हल्के हल्की सूख इस तरह की सफ़ेद हो जाएगी मिट्टी, तब इसमें हम इसकी जुताई करके और बहुत ही हल्का सीधा सीधा बिल्कुल खाली मेड़ा लगाऊँगा, ताकि ये जो लाइनें खुली हुई हैं इनमें केवल मिट्टी भर जाए और इसी से ही खाली, यानी एक आदमी आप उस पर बैठा लो, दबाना नहीं है आपको मेड़ा, और वो आप सोली सोली सीधी की सीधी मेड़ी लगा दीजिए। किसान भाइयों, बहुत सुंदर जमाव इसका भी आएगा। बहुत जल्दी नहीं करनी मेड़ा लगाने में, नमी में आपको मेड़ा नहीं लगाना, जब पूरी सफ़ेद हो जाए मिट्टी इस तरीके की, तब आपको इसकी भवाई करके बिल्कुल सोल आराम से सीधा सीधा हल्का मेड़ा लगा देना है। एक आदमी बैठा लो मेड़े पे बस, उसको दबा के नहीं मारना। तो किसान साथियों, जमाव का और ब्यात का मूल मंत्र यही है कि आपको कम मिट्टी लगानी है किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, इसमें ब्यात का भी मैं बता देता हूँ, इसमें हम बिल्कुल भी मिट्टी नहीं डालेंगे अभी। दूसरा पानी देने के बाद इसको अभी कम से कम जब ये दो से ढाई फीट तक गन्ना हो जाएगा तब तक इसमें मिट्टी नहीं डाली जाएगी। जब तक इसके अंदर 25 से 30 गन्ने नहीं हो जाएंगे पूरे, तब तक इसके अंदर मिट्टी नहीं डाली जाएगी। किसान भाइयों, कई किसानों के मेरे पास होना है कि मनोज भाई उस रिंग पिट की वीडियो दिखाइए कैसा जमाव आया। अब इस गड्ढे में भी देखिए, अभी तक नीचे से अगर मैं मिट्टी हटाता हूँ तो गिल्ली मिट्टी निकलती है, हालांकि गन्ने टुकड़े सिर्फ एक इंच पे हैं। तो किसान भाइयों, बुआई के बाद बहुत हल्की मिट्टी लगानी है और उसके बाद ये लाइनें खुलती हैं उसमें थोड़ी थोड़ी मिट्टी और लगा देंगे आप चार पाँच दिन बाद, तो निश्चित रूप से हंड्रेड परसेंट जमाव आपका आएगा। धन्यवाद।